नमस्कार, आप देख रहे हैं technical griva. मैं हूं ग्रीवा और स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। YouTube के हिसाब से एक चैनल के ग्रोथ के पीछे, एक वीडियो के वायरल होने के पीछे या फिर काफ़ी अच्छे खासे व्यूज़ आने के पीछे कई सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है और इसमें से जो सबसे ज़्यादा, सबसे मेन है वो है थंबनेल। आपका थंबनेल आपकी वीडियो की ग्रोथ के पीछे काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, यानी कि आपके थंबनेल से ही आपके वीडियो पर व्यूज़ आने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस रहते हैं। लेकिन आप देखते होंगे कि आप अपने शॉर्ट वीडियो पर थंबनेल नहीं लगा पाते हैं। अगर आप एक न्यू क्रिएटर हैं, यानी कि अभी कुछ दिन पहले ही आपने चैनल स्टार्ट किया है अपने शॉर्ट वीडियो का, तब तो आप थंबनेल नहीं लगा पाते, यही आपको पता है। लेकिन अगर आप एक ओल्ड क्रिएटर हैं तब आपको ये भी पता होगा कि पहले आप अपने शॉर्ट वीडियो पर थंबनेल लगा सकते थे, लेकिन कुछ दिनों से अब आप अपने शॉर्ट वीडियो पर थंबनेल नहीं लगा पाते हैं। दरअसल शॉर्ट वीडियो पर आप थंबनेल अब भी लगा सकते हैं, लेकिन उसकी प्रक्रिया थोड़ी सी चेंज हो गई है। अब आप कहेंगे कि अगर हम अपने शॉर्ट वीडियोस पर थंबनेल नहीं लगाते हैं फिर भी हमारी वीडियोस पर काफ़ी अच्छे खासे व्यूज़ आते हैं, तो थंबनेल लगाने का फ़ायदा क्या है? लेकिन ऐसा नहीं है। अगर आप अपने थंब अपने वीडियोस पर थंबनेल नहीं लगाते हैं तब आपकी वीडियो पर उतने अच्छे व्यूज़ नहीं आएंगे जितना आपकी वीडियो पर थंबनेल लगाने के बाद व्यूज़ आएंगे। आपकी वीडियो किस टॉपिक पर है, किस टॉपिक से रिलेटेड है, ये आप केवल थंबनेल पर ही बता सकते हैं। भले ही आपकी शॉर्ट वीडियो हो, आप टाइटल में ये सब लिख देंगे, लेकिन अच्छे से एक्सप्लेन आप थंबनेल पर ही कर पाएंगे। आपके थंबनेल को देखकर ही लगेगा कि आपकी वीडियो किस टॉपिक पर है। इसलिए आपको अपने शॉर्ट वीडियो पर भी थंबनेल ज़रूर लगाना चाहिए। उससे अगर आपकी वीडियो पर अच्छे खासे व्यूज़ आ रहे हैं बिना थंबनेल लगाए, तो थंबनेल लगाने के बाद आपकी वीडियो की ग्रोथ हंड्रेड परसेंट बढ़ जाएगी। यानी कि थंबनेल लगाने के बाद आपकी वीडियोस पर और भी अच्छे खासे व्यूज़ आ सकते हैं। सो, आज के इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं कि आप अपने शॉर्ट वीडियो पर थंबनेल कैसे लगा सकते हैं, क्योंकि मैंने अभी कुछ देर पहले आपको बताया कि पहले आप अपने शॉर्ट वीडियो पर थंबनेल लगा पाते थे, लेकिन कुछ दिन बाद से ही, कुछ अपडेट्स के बाद से ही आप अपने शॉर्ट वीडियो पर थंबनेल नहीं लगा पा रहे हैं। इसका ये मतलब नहीं है कि आप अपने वीडियोस पर थंबनेल लगा ही नहीं पाएंगे, बस वो थोड़ा सा चेंज हो गया है। जिस तरीके से पहले आपकी वीडियो पर थंबनेल लगता था उस तरीके से थंबनेल नहीं लगेगा, कुछ थोड़ा सा चेंज हो गया है, वो आपको हम इसी वीडियो में बताने वाले हैं। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि आप अपने शॉर्ट वीडियो पर थंबनेल कैसे लगा सकते हैं। सो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा, और अगर आप अभी तक चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए फिर जान लेते हैं कि आप अपने शॉर्ट वीडियो पर थंबनेल कैसे लगा सकते हैं। आपको अपने जिस भी शॉर्ट वीडियो पर थंबनेल लगाना है, सबसे पहले आपको उस वीडियो पर क्लिक करना है। वाई टी स्टूडियो ओपन करने के बाद उस वीडियो पर आपको सबसे पहले क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे एडिट का ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं विजिबिलिटी का ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक करना है और इसमें पब्लिक के ठीक नीचे सेट एज प्रीमियर के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से इसे सेव कर देना है।
उसके बाद अब फिर से आपको इस वीडियो पर क्लिक करना है और पेंसिल वाले आइकॉन पर फिर से क्लिक करना है और अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अब आपके थंबनेल लगाने का ऑप्शन यहाँ पर शो होने लगा है। इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कस्टम थंबनेल आप ऐड कर सकते हैं। जो भी थंबनेल आपने अपनी वीडियो के लिए बनाया है इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपकी गैलरी ओपन होगी, बिल्कुल उसी तरीके से जैसे आप लॉन्ग वीडियो में थंबनेल्स को ऐड कर सकते हैं। उसके अलावा ती-, वीडियो का जो तीन थंबनेल यहाँ पर दिखता है वो भी दिख रहा है, सो आप इसमें से भी कोई थंबनेल अपनी वीडियो में ऐड कर सकते हैं। तो वीडियो में थंबनेल ऐड कर देने के बाद आपको डन के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और आपकी शॉर्ट वीडियो में थंबनेल लग जाएगा।
सो आई होप कि आप समझ गए होंगे कि आप अपने शॉर्ट वीडियो पर थंबनेल कैसे लगा सकते हैं। अगर इस तरीके से आप अपने शॉर्ट वीडियो पर थंबनेल लगाएंगे जैसे मैंने आपको बताया, तब आप अपने शॉर्ट वीडियो पर भी बिल्कुल आसानी से थंबनेल लगा सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करिए और चैनल पर अभी तक नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।